हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Vidhikari में। दोस्तों, यह यह तीसरा वीडियो है और इसके पहले हमारे चैनल Vidhikari पर इसके दो वीडियो हैं जिसमें हमने 50-50 प्रश्नों को सॉल्व किया है और इसमें भी हम आगे 50 प्रश्नों को सॉल्व करेंगे, जो कि Bihar PCSJ और अन्य परीक्षाएं जहां भी टाट से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं तो उनके लिहाज से ये बेहद महत्वपूर्ण है। और इसमें हम जो है देखेंगे कि किस प्रकार के प्रश्न जो है पूछे जा सकते हैं और महत्वपूर्ण हैं, और सभी प्रश्नों को हम उनकी व्याख्या के साथ हल करेंगे और जो भी केस लॉ हैं उनको भी कोरिलेट करने की कोशिश करेंगे ताकि जो भी कन्फ्यूजन हो, जो भी आपकी डाउट हो, वो सब क्लियर हो जाए। और यह जो वीडियो हो इसको देखने के बाद आपके पास अपकृत्य विधि के अंतर्गत एक कॉन्फिडेंस आ जाए कि आपको परीक्षा में किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी। तो दोस्तों, आप इसके पहले के जो दो वीडियो हैं उनको देखने के लिए हमारे हमारे चैनल पर विजिट कर सकते हैं Vidhikari पर। आप वहां से और भी जो विषयों हैं विषय हैं उनके वीडियो प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं कि यह तीसरा वीडियो है, इसमें किस प्रकार के प्रश्न बनाए गए हैं और इम्पॉर्टेंट हैं। कठोर दायित्व का नियम प्रतिपादित किया गया था। तो कठोर दायित्व का नियम यहाँ पर पूछा है कि किस केस में प्रतिपादित किया गया था। तो कठोर दायित्व का नियम जो है यह रायलैंड्स बनाम फ्लेचर का केस है। इस केस में जो है यह प्रतिपादित किया गया था। और कई बार इसे जज को पूछ लिया जाता है कि कौन से जज हैं जिन्होंने इस जो है नियम को प्रतिपादित किया था। तो रायलैंड्स बनाम फ्लेचर के केस में यह जो केस है यह अठारह सौ अड़सठ का है, 1868 का है और इसमें न्यायमूर्ति जो है वह ब्लैकबर्न थे। तो इसी केस में जो है कठोर दायित्व का सिद्धांत प्रतिपादित किया गया था। इससे तात्पर्य यह है कि जब कोई व्यक्ति कोई खतरनाक कार्य करता है और उस खतरनाक कार्य के कारण किसी दूसरे व्यक्ति को जो कि वादी है उसको क्षति हो जाती है, तो ऐसा जो प्रतिवादी है वह यह दावा नहीं उठा सकता है कि उसका जो है जो वादी है उसको क्षति करने का कोई आशय था। तो अर्थात यहाँ पर आशय के बिना ही अगर कोई कार्य खतरनाक है तो उसका जो आशय चाहे जो भी रहा हो, अच्छा हो या बुरा हो, उसमें जो है एक दायित्व उत्पन्न हो जाता है अपराध का, और जो ऐसा व्यक्ति है वह दोषी होगा। तो उदाहरण अगर हम लेते हैं कि मान लीजिए कोई व्यक्ति है, वह शेर पाल लिया है अपने घर पे और शेर को खुला रखता है और वह शेर जो है बगल में किसी पशु को या किसी पालतू जानवर को या किसी व्यक्ति को हिंसा कारित करते उसे चोट पहुंचाता है, तो यह नहीं माना जाएगा कि तो जिस व्यक्ति ने शेर को पाला है वह जो है उसकी जो हिंसा हुई है, उसको जो क्षति हुई है जो पड़ोसी को, उसके लिए दायित्व होगा। यहाँ पर जो पालने वाला व्यक्ति है तो वह यह जो है दावा नहीं कर सकता, प्रत्यावा नहीं कर सकता कि उसका आशय जो है किसी को क्षति पहुंचाना नहीं था। तो यही कठोर दायित्व का नियम है। लेकिन भारत के संबंध में कठोर दायित्व का नियम जो है लागू नहीं होता है, क्योंकि कठोर दायित्व के अंतर्गत कुछ अपवाद भी बताए गए हैं, अर्थात कुछ अपवाद हैं उनको स्वीकार किया जाता है कि अगर ऐसी जो पांच अपवाद बताए गए हैं कि इन पांच अपवादों के मामलों में कठोर दायित्व का सिद्धांत लागू नहीं होगा, लेकिन पूर्ण दायित्व के सिद्धांत में कोई भी अपवाद स्वीकार नहीं किया जाता, अर्थात जो व्यक्ति है जो ऐसा खतरनाक कार्य करता है वह दोषी जो है करार दिया जाएगा। तो रायलैंड्स बनाम फ्लेचर के नियमानुसार कठोर दायित्व के कुछ अपवाद हैं। तो अभी हमने बताया पांच अपवाद हैं। तो पांच अपवाद हैं कि जैसे वादी स्वयं दोषी है अगर, तो वहाँ पर जो है उसे बचाव नहीं मिलेगा। दैवी कृत्य के कारण अगर कोई अपराध का कार्य हो जाता है, वादी की सहमति से कोई अपकार होता है और तीसरे पक्षकार का के द्वारा अगर कोई कार्य कर किया जाता है और उससे जो है अपकार हो जाता है, या सांविधिक प्राधिकार के अधीन कोई कार्य किया जाता है, तो ऐसे मामलों में जो है रायलैंड्स बनाम फ्लेचर के निर्णय मामले में यह निर्णय दिया कि इन मामलों में जो है कठोर दायित्व के सिद्धांत का जो है लागू नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो पहला है निकोलस बनाम मार्शलैंड का केस, यह दैवकृत्य से अर्थात एक्ट ऑफ गॉड से संबंधित है, तो यह सुमेलित है। और कास्टेयर्स बनाम टेलर का जो केस है यह सामान्य लाभ से संबंधित है। रायलैंड्स बनाम फ्लेचर का जो केस है यह वादी की सहमति से संबंधित नहीं है, बल्कि अभी हमने देखा कि यह कठोर दायित्व से संबंधित है। तो यहाँ पर सुमेलित नहीं है पूछा है, तो यही जो सुमेलित नहीं है। बाकी पोंटिम बनाम निक्सन का जो केस है यह वादी की भूल से संबंधित है। नेक्स्ट है कथन ए, कठोर दायित्व के नियम के अपवाद हैं, तो यह बिल्कुल सही है, क्योंकि हम हमने देखा कि कठोर दायित्व के जो नियम है इसके पांच अपवाद बताए गए और किस केस में, तो रायलैंड बनाम फ्लेचर के केस में बताए गए। कारण इसका है कि पूर्ण दायित्व के नियम का कोई अपवाद नहीं है, तो ये भी सही है। और ऐसा जो निर्णय दिया गया था वह एमसी मेहता के एमसी मेहता बनाम भारत संघ का जो केस है यह उन्नीस सौ सत्तासी का केस है। इसमें जो है पूर्ण दायित्व का सिद्धांत प्रतिपादित किया, क्योंकि भारत के संदर्भ में कठोर दायित्व का सिद्धांत जो है लागू नहीं होता है, यहाँ पूर्ण दायित्व का सिद्धांत लागू होता है और इसमें जो है कोई अपवाद को स्वीकार नहीं किया जाता है। तो इस प्रकार से ए और बी ये दोनों ही कथन सही हैं। नेक्स्ट है रायलैंड्स बनाम फ्लेचर का वाद में जो सिद्धांत क्या प्रतिपादित किया गया, तो इस केस में जो है कठोर दायित्व के सिद्धांत को प्रतिपादित किया गया था। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन रायलैंड्स बनाम फ्लेचर के वाद का विधिक अपवाद नहीं है? तो अभी हमने देखा कि इसके जो पांच अपवाद हैं उसके अंतर्गत दैवकृत्य अर्थात एक्ट ऑफ गॉड है, किसी अजनबी के द्वारा किया गया कार्य उसका भी अपवाद जो है ग्रहण किया जा सकता है, जबकि वादी की स्वयं की गलती हो तब भी जो है कठोर दायित्व का जो है बचाव लिया जा सकता है, लेकिन भूमि की दयनीय स्थिति यह कोई अपवाद नहीं है।
नेक्स्ट है सुमेलित करने के लिए, तो इसमें रायलैंड्स बनाम फ्लेचर का जो केस है यह कठोर दायित्व से संबंधित है, अर्थात ए का चौथा सही है। और देवेंद्र सिंह का जो केस है, देवेंद्र सिंह बनाम मंगल सिंह का केस है, तो यहाँ पर मिसप्रिंट हो गया है। देवेंद्र सिंह बनाम मंगल सिंह का जो केस है यह प्रतिनिधिक दायित्व से संबंधित है, अर्थात बी का तीसरा सही है। और बुलरिज बनाम सुमनर का केस यह जो है सहमति से संबंधित है, अर्थात सी का पहला सही है। और एडमसन बनाम जार्विस का जो केस है यह संयुक्त अपकृत अपकर्ता से, अर्थात डी का दूसरा सही है। तो इस प्रकार से यह इसका जो सही सुमेल यही है। नेक्स्ट है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो पहला कथन है कि एक सर्कस कंपनी वन्य जीवों को पालती है और प्रशिक्षित करती है, उनमें से एक निकल भागता है और एक दर्शक को क्षति पहुंचा देता है, तो यहाँ पर कंपनी दायी नहीं होगी। तो यह कथन गलत है क्योंकि रायलैंड्स बनाम फ्लेचर के केस में यह निर्णय दिया गया था कि जब कोई किसी खतरनाक वस्तु को पालता है या अपने सीमा के अंतर्गत रखता है और वह जो संपत्ति खतरनाक वस्तु है या खतरनाक जानवर है वह निकल जाता है और किसी व्यक्ति को क्षति पहुँचाता है, तो ऐसी स्थिति में जो उसका पालक है वह जो है दायी होगा। तो यहाँ पर जो है वन्य पशुओं को पालने वाला जो कंपनी है वह उत्तरदायी होगी अगर किसी को वह पशु क्षति पहुँचाता है। तो पहला कथन गलत है। और दूसरा है कोई भी व्यक्ति जो खतरनाक वस्तु लाता है और रखता है अपनी जोखिम पर ऐसा करता है, यदि वह निकल जाता है और नुकसान पहुंचाता है तो वह व्यक्ति जो है जो पालने वाला है वह उत्तरदायी होगा। तो इस प्रकार से ए गलत है, लेकिन जो दूसरा है वह सही है, डी वाला विकल्प। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से किस वाद में न्यायालय ने कठोर दायित्व के स्थान पर आत्यंतिक दायित्व की संकल्पना स्थापित की? तो यह भारत के संदर्भ में एमसी मेहता बनाम भारत संघ का जो केस है यह उन्नीस सौ सत्तासी का केस है। इसी केस में जो है सर्वोच्च न्यायालय ने निर्णय दिया कि भारत के संबंध में कठोर दायित्व के सिद्धांत के आधार स्थान पर आत्यंतिक दायित्व के सिद्धांत को स्वीकार किया गया है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा कठोर दायित्व के नियम का अपवाद नहीं है? तो यहाँ पर नियम का अपवाद है दैवकृत्य, वादी की सहमति और सांविधिक प्राधिकार, लेकिन इसमें भूल जो है यह कोई अपवाद नहीं है। नेक्स्ट है एमसी मेहता बनाम भारत संघ श्रीराम फूड्स एंड फर्टिलाइजर्स का वाद यह किससे संबंधित है? तो अभी हमने देखा कि यह जो केस है यह पूर्ण दायित्व अर्थात एब्सोल्यूट जो लायबिलिटी है उससे संबंधित है। नेक्स्ट है ओलियम गैस रिसाव के विधायी परिणाम स्वरूप भारतीय संसद ने कौन सी विधि अधिनियमित की थी? तो ओलिस जो ओलियम रिसाव हुआ था भोपाल कांड जिसे कहा जाता है, तो उसके बाद जो है उस घटना के बाद भारतीय जो विधायिका है उसने भोपाल गैस विभीषिका दावा कार्यवाही अधिनियम उन्नीस सौ पचासी को अधिनियमित किया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्ण दायित्व के सिद्धांत को औद्योगिक क्षतियों तक विस्तृत किया गया, तो यह जो है किसके द्वारा किया गया है? तो यह पीएन भगवती जो कि न्यायमूर्ति थे, जिन्होंने एमसी मेहता के मामले में निर्णय दिया था, तो उन्होंने ही जो है पूर्ण दायित्व के सिद्धांत को जो इंडस्ट्रियल क्षति होती है वहाँ तक जो है उसको विस्तृत किया था। नेक्स्ट है, दोष रहित दायित्व का सिद्धांत सर्वोच्च न्यायालय ने अभिहित किया था। तो दोष रहित दायित्व अर्थात जो पूर्ण दायित्व है, यहाँ पर भले कोई व्यक्ति कहे कि हमारा ऐसा कोई आशय नहीं था, अर्थात हमारा कोई दोषपूर्ण कोई आशय नहीं था, लेकिन फिर भी अगर उससे कोई अपराध कारित होता है, किसी को क्षति कारित होती है, तो वहाँ पर जो व्यक्ति है वह दोषी होगा। ऐसा जो निर्णय है एम सी मेहता बनाम भारत संघ का केस है, जिसमें जज न्यायमूर्ति भगवती थे। नेक्स्ट है, जिस न्यायाधीश ने एक्सचेकर चैम्बर न्यायालय में रायलैंड्स बनाम फ्लेचर का नियम प्रतिपादित किया था, उनका क्या नाम है? तो अभी हमने पहले वाले क्वेश्चन में ही देखा था कि रायलैंड्स बनाम फ्लेचर का जो केस है, इसके इसके जो जज थे इस मामले में वो न्यायमूर्ति ब्लैकबर्न थे। नेक्स्ट है, भारत के उच्चतम न्यायालय ने रायलैंड्स बनाम फ्लेचर के वाद में दिए गए दायित्व के सिद्धांत को स्वीकारा है। तो किस केस में ये ऐसा जो है स्वीकार किया है? तो यह केस है एमसी मेहता बनाम भारत संघ। तो दोस्तों यह पूर्ण दायित्व का या कठोर दायित्व का जो सिद्धांत है, इसमें जो है घुमा फिरा कर दो ही केस को या इसके सिद्धांत को या इसके जज को या इसके वर्ष को यही पूछा जाता है। और ये दो केस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, रायलैंड्स बनाम फ्लेचर जो कि ब्रिटेन के संदर्भ में और भारत के संदर्भ में एमसी मेहता बनाम भारत संघ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रायलैंड्स बनाम फ्लेचर का नियम तब लागू नहीं होता जब बच निकलने का कारण हो। तो यहाँ पर अपवाद पूछा गया है, इसी क्वेश्चन को देखिए घुमाकर पूछ लिया जाता है कभी-कभी। तो यहाँ पर यह पूछा गया है कि रायलैंड्स बनाम फ्लेचर का नियम तब लागू नहीं होगा, तो कब लागू नहीं होगा? तो उसके पांच जो अपवाद बताए गए हैं, तो उन्हीं में से अगर कोई अभी अपवाद के अंतर्गत अगर मामला आता है तो वहाँ पर जो है यह जो कठोर दायित्व का सिद्धांत है वह लागू नहीं होता है। तो इसमें जो है दैव कृत्य का मामला है, अर्थात अगर एक्ट ऑफ गॉड के कारण कोई जो क्षति होती है तो उससे अगर अपराध जो है किसी को क्षति होती है तो वहाँ पर जो जिस व्यक्ति के कब्जे से या जिस व्यक्ति के कारण क्षति हुई है वह उत्तरदायी नहीं होगा। नेक्स्ट है, अंतर्निहित खतरनाक अथवा अत्यंत जोखिम वाले उद्यमों से उत्पन्न क्षति के मामले में जो दायित्व होगा वह किस प्रकार का होता है? तो भारत के संदर्भ में अगर यह पूछा गया है तो यहाँ पर आत्यंतिक दायित्व होगा, और अगर ब्रिटेन के संदर्भ में पूछा जाता है तो वहाँ पर जो दायित्व होगा वह कठोर दायित्व होगा।
नेक्स्ट है, रायलैंड्स बनाम फ्लेचर के नियम के अंतर्गत दायित्व का वर्णन करते हुए किसने पूर्ण के स्थान पर कठोर शब्द को वरीयता दी थी? तो इसमें जो है पूर्ण के स्थान पर अर्थात पूर्ण दायित्व के स्थान पर कठोर दायित्व को वरीयता दिया था विनफील्ड ने। नेक्स्ट है, कठोर दायित्व के अपकृत्य वे अपकृत्य हैं जिनमें जो प्रतिवादी है उसका आशय या उपेक्षा को सिद्ध करने की कोई आवश्यकता नहीं है। यही है कठोर दायित्व है, क्योंकि यहाँ पर यह जरूरी नहीं है कि उसका आशय सिद्ध किया जाए। जैसे मान लीजिए एक व्यक्ति है, अपने घर में एक खतरनाक वस्तु रखता है, तेजाब रखता है भर के, और यह घनी आबादी है और इसका जो तेजाब है या कोई केमिकल है यह रिसाव होकर के यहाँ पर लोगों को क्षति पहुंचाता है। भले इसका जो ए है इसका कोई आशय न हो कि इसके कारण किसी को क्षति हो, लेकिन फिर भी ये ए जो है यह लोगों को जो क्षति कारित हुई है उसके लिए उत्तरदायी होगा। तो यही जो है कठोर दायित्व का सिद्धांत है और इसमें आशय की कोई आवश्यकता नहीं होती है। नेक्स्ट है, एमसी मेहता बनाम भारत संघ का वाद किससे संबंधित है? तो आत्यंतिक दायित्व से अर्थात पूर्ण दायित्व से संबंधित है एमसी मेहता का केस। नेक्स्ट है, अपकृत्य दायित्व के लिए पूर्ण दायित्व के सिद्धांत को प्रतिपादित किया गया था तो पीएन भगवती के द्वारा किस केस में? तो एमसी मेहता के केस में। नेक्स्ट है, रीड बनाम लायंस निम्नलिखित पर एक प्रमुख वाद है। तो यह किस विषय पर एक प्रमुख वाद है? तो यह पलायन का अर्थ इसमें स्पष्ट किया गया था, अर्थात जब कोई जो खतरनाक वस्तु है इस परिसीमा में ए के द्वारा रखी गई है और यह पलायन करके यहाँ जो है पब्लिक को या अन्य लोगों को क्षति पहुंचाती है, तो यहाँ पर जो कठोर दायित्व का निर्धारण किया गया है, तो यह पलायन किस प्रकार से होगा इसी के जो है अर्थ इसमें स्पष्ट किया गया था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन कठोर दायित्व का अपकृत्य है? तो कठोर दायित्व का अपकृत्य जो है खतरनाक पशुओं के लिए दायित्व, यह जो है कठोर दायित्व के अंतर्गत आता है। अब कठोर दायित्व जो है कंप्लीट हुआ। अब हम देखते हैं कि प्रतिनिधिक दायित्व, तो प्रतिनिधिक दायित्व जो है यह तीन प्रकार से संबंधों से उत्पन्न होता है, जैसे प्रिंसिपल और एजेंट, फर्म और भागीदार, मालिक और नौकर। तो इसका तात्पर्य है कि जब कोई व्यक्ति स्वयं जो है कार्य नहीं करता है बल्कि दूसरों के माध्यम से कार्य करता है, तो यह माना जाएगा कि वही व्यक्ति स्वयं कार्य करता है। जैसे एक प्रिंसिपल है और वह एजेंट के माध्यम से काम करता है, यहाँ पर वह स्वयं कार्य नहीं कर रहा है लेकिन उसका एजेंट उसकी तरफ से काम कर रहा है, और इसके तरफ से अगर कोई कार्य या लोप किया जाता है, कोई क्षति की जाती है, कोई अपराध किया जाता है, तो इसके लिए जो है यह प्रिंसिपल उत्तरदायी होगा। इसी प्रकार से कोई फर्म है तो फर्म की तरफ से उसके जो पार्टनर हैं, भागीदार हैं, वह कार्य करते हैं, मालिक की तरफ से कोई नौकर कार्य करता है। तो यही जो है तीन जो संबंध हैं यह प्रतिनिधिक दायित्व के अंतर्गत आते हैं।
तो क्वेश्चन देखते हैं कि कस्तूरी लाल बनाम उत्तर प्रदेश राज्य का मामला किससे संबंधित है? तो यह मामला जो है यह प्रतिनिधिक दायित्व से संबंधित है, लेकिन यह प्रतिनिधिक दायित्व राज्य के प्रतिनिधिक दायित्व से संबंधित है। अब प्रतिनिधिक दायित्व से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण केस हैं जो कि कई बार सीधे सीधे यह पूछ लिए जाते हैं कि कौन सा केस किस मामले से संबंधित है। तो इसमें विद्यावती बनाम राजस्थान राज्य का मामला है, सौराष्ट्र राज्य बनाम मोहम्मद अब्दुल्ला का केस है, रायस्टर बनाम कैवे है, Peninsular and Oriental Steam Navigation Company बनाम Secretary of State for India का मामला है, और सेक्रेटरी ऑफ स्टेट बनाम हरि भाजी का केस है, श्याम सुंदर बनाम राजस्थान राज्य का मामला है, विद्यावती बनाम लोकूमल का केस है, भारत संघ बनाम हरबंस सिंह, कस्तूरी लाल रलिया राम जैन बनाम उत्तर प्रदेश राज्य का है, रुदल शाह बनाम बिहार राज्य, भीम सिंह बनाम जम्मू कश्मीर राज्य। तो ये जो केस हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं और इसको ध्यान रखना जरूरी है। अब प्रिंसिपल और एजेंट के माध्यम से जो संबंधित कुछ केस हैं, जो कि जो अभिकर्ता है और उसके मालिक हैं उनके जो संबंधों पर आधारित केस है, तो इसमें तीन केस इनको ध्यान में रखना जरूरी है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया बनाम श्यामा देवी का केस, ये कई बार पूछा गया है। लॉयड बनाम ग्रेस स्मिथ एंड कंपनी का केस है, और आर्मराड बनाम Crossville motor service company limited. तो ये जो केस है वह प्रतिनिधिक दायित्व से तो संबंधित है ही है, लेकिन यहाँ पर यह कई बार पूछ लिया जाता है क्योंकि प्रतिनिधिक दायित्व के अंतर्गत तीन प्रकार के जो संबंध हैं वो आते हैं, तो इसमें यह कभी-कभी पूछ लिया जाता है कि यह इनमें से किससे संबंधित है। नेक्स्ट है सूत्र क्वी फैसिट पर इलियम फैसिट पर सी, यह क्या स्थापित करता है? तो इसका अर्थ जो है प्रतिनिधिक दायित्व है। तो इसका तात्पर्य है कि अभी हमने देखा कि इस सूत्र का अर्थ यही है कि जब कोई व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के माध्यम से कोई अपना कार्य करता है तो यह माना जाएगा कि वह कार्य उसने स्वयं किया है। तो दूसरे के माध्यम से कार्य कैसे करेगा? अपने एजेंट के माध्यम से, अपने नौकर के माध्यम से, या अपने भागीदार या पार्टनर के माध्यम से। तो अगर इन सब के माध्यम से अगर कोई व्यक्ति कार्य करता है तो यह मान लिया जाएगा कि वह व्यक्ति स्वयं कार्य कर रहा है, और अगर इनके द्वारा कोई जो है अपराध होता है, कोई त्रुटि होती है, तो इस त्रुटि के लिए वो ऐसा जो मालिक है या ऐसा जो फर्म है वह स्वयं जो है हक वो जिम्मेदार होगी, उत्तरदायी होगी। नेक्स्ट है, यह विनिश्चित करने में कि सेवक कौन है कुछ मापदंड निर्धारित किए गए हैं। निम्नलिखित में से कौन जो है वह मापदंड नहीं है? तो कोई मालिक और सेवक हैं तो उनके संबंधों का निर्धारण करने के लिए जो मापदंड होता है, जिसमें सेवक का चयन करने का और उसे मजदूरी करने का मालिक मालिक की शक्ति होती है, तो यह सही मापदंड है। दूसरा है कि सेवक की संपत्ति ले लेने की मालिक की शक्ति, तो ऐसा कोई मानदंड जो है मालिक और नौकर के बीच में जो संबंध है उसका निर्धारण करने के लिए है यह जो जरूरी नहीं है। तीसरा है काम करने का तरीका और उस पर नियंत्रण करने की मालिक की शक्ति होती है, तो यह भी सही है। और चौथा है कि सेवक को निलंबित करने और उसको निष्पादित करने की जो है मालिक के पास शक्ति होती है, लेकिन जो है सेवक की संपत्ति को लेने का मालिक के पास कोई अधिकार नहीं होता है। नेक्स्ट है अपकृत्य में प्रतिनिधिक दायित्व के संदर्भ में गलत कथन चुनिए। तो अपकृत्य के अंतर्गत जो प्रतिनिधिक दायित्व के संदर्भ में जो कथन है, सामूहिक सेवा का सिद्धांत लागू होता है, तो इसकी प्रतिरक्षा को भारत में समाप्त कर दिया गया है, तो यह कथन सही है। दूसरा है कि स्वामी का प्रतिनिधिक दायित्व सेवक के कृत्य की वैधता अथवा अवैधता पर निर्भर नहीं करता है, यही कथन गलत है, क्योंकि अगर कोई व्यक्ति अपने सेवक के या अपने नौकर के माध्यम से कार्य करता है और उसके नौकर के द्वारा अगर कोई अवैध कार्य या अपराध या अपकृत्य किया जाता है तो उसके लिए जो उसका स्वामी है वह उत्तरदायी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्य नियोजन का सिद्धांत का अपवाद क्या है? तो सामान्य नियोजन के सिद्धांत का अपवाद इसमें प्रतिनिधिक दायित्व के नियम का है। नेक्स्ट है, जब नियोजक एक कार्य एक स्वतंत्र संविदा कार्य को सौंपता है तथा उसे समुचित निर्देश देने में असफल रहता है तो ऐसी स्थिति में क्या सही होगा? तो ऐसी स्थिति में वह जो स्वतंत्र संविदाकार संविदाकार के द्वारा कोई अगर उपेक्षा की जाती है तो उसके लिए जो है वह दायित्व अधीन नहीं होगा, क्योंकि स्वतंत्र जो ठेकेदार होते हैं, संविदाकार अथवा ठेकेदार, तो स्वतंत्र ठेकेदार जो है वह अपने मन से या अपनी इच्छा से कार्य करते हैं। इसमें क्या होता है कि मालिक के द्वारा उनको जिम्मेदारी दे दी जाती है कि आप हमारे इस कार्य को, इस मकान को बनाकर हमको दीजिए या इस कार्य को हमें करके दीजिए। अब इसको कैसे करना है यह जो ठेकेदार है वह खुद निर्धारित करता है। यहाँ पर जो उसका मालिक है जिसने ठेकेदार को नियुक्त किया है वह ठेकेदार के कार्य के लिए किसी भी प्रकार से उत्तरदायी नहीं होगा। इसके संबंध में एक बहुत महत्वपूर्ण केस है मोर्गन बनाम इनकॉर्पोरेटेड सेंट्रल काउंसिल का केस। तो यह नाम ध्यान में रखना है और यह किससे संबंधित है, तो यह मालिक जो स्वतंत्र ठेकेदार होते हैं उनके द्वारा जो कार्य किया जाता है तो उसमें जो है उत्तरदायित्व किस प्रकार से निर्धारित होगी, इससे यह संबंधित है। नेक्स्ट है, प्रतिनिधिक दायित्व शब्द किसकी उत्पत्ति है, अर्थात इस शब्द के उत्पत्तिकर्ता कौन है, तो इसका संबंध जो है पोलक से है। नेक्स्ट है, गलत उत्तर बताइए। एक विशेष प्रकार के संबंध के कारण उत्पन्न दायित्व निम्न प्रकार का होता है। तो एक जो है यहाँ पर गलत उत्तर पूछा है, तो एक विशेष प्रकार के संबंध के कारण जो कोई दायित्व उत्पन्न होता है तो वह मालिक और नौकर का होता है, प्रिंसिपल और अभिकर्ता का होता है, फर्म और भागीदार का होता है। तो ये तो सही है, लेकिन यहाँ पर गलत पूछा है तो इसमें से कोई गलत नहीं है। अर्थात ये जो पहला दिया है कि कोई उत्तर सही नहीं है तो यही जो है गलत है।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा वाद प्रतिनिधिक सिद्धांत पर एक निदर्शक या लीडिंग केस है? तो प्रतिनिधिक सिद्धांत पर जो लीडिंग केस है वह लॉयड बनाम ग्रेस स्मिथ एंड कंपनी का जो केस है वह प्रतिनिधिक दायित्व के सिद्धांत पर आधारित है। नेक्स्ट है, विद्यावती बनाम राजस्थान राज्य का वाद किससे संबंधित है? तो यह जो केस है वह राज्य के अपकृत्यात्मक दायित्व से संबंधित है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो पहला है कि एक निर्दोष मालिक अपने एजेंट के कपट के लिए उत्तरदायी है, तो यही कथन सही है, क्योंकि अगर मालिक अपने नौकर के माध्यम से या अपने एजेंट के माध्यम से कार्य करता है तो एजेंट के द्वारा अगर कोई कपट किया जाता है तो उसके लिए मालिक जो है दोषी होगा, मालिक उत्तरदायी होगा, भले व्यक्तिगत रूप से जो मालिक है वह निर्दोष है। तो यही जो कथन है वह सही है। नेक्स्ट है, डैमनम का क्या अर्थ है? तो यहाँ पर डैमनम का अर्थ है कि धन, आराम और स्वास्थ्य को अगर कोई क्षति होती है तो यह जो है डैमनम कहलाती है। तो डैमनम से तात्पर्य है यह जो क्षति है वह विधिक क्षति है। नेक्स्ट है, अपकृत्यात्मक दायित्व विधि द्वारा पूर्व निर्धारित कर्तव्य भंग करने से उत्पन्न होता है। यह कर्तव्य जन सामान्य के प्रति होता है और उसके भंग होने पर उपचार अनिर्धारित क्षतिपूर्ति के लिए वाद संस्थित किया जाता है। तो यह कथन किसका है? तो यह जो कथन है वह विनफील्ड का है। नेक्स्ट है, दुष्कृति या अपकृत्य स्थापित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा एक आवश्यक तत्व जो है इसमें नहीं है? तो अगर दुष्कृत्य या अपकृत्य का निर्धारण किया जाता है तो उसमें एक दोषपूर्ण कार्य होना चाहिए, उससे विधिक क्षति होनी चाहिए और उस क्षति का एक उपचार निर्धारित होना चाहिए, लेकिन इसका जो आवश्यक तत्व दंड नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित वादों में से कौन सा वाद डैमनम साइन इंजूरिया अर्थात क्षति के बिना हानि से संबंधित है? तो क्षति के बिना हानि से संबंधित जो केस है वह चेसमोर बनाम रिचार्डसन, रिचार्डस का है। इसका तात्पर्य है कि जो व्यक्ति है उसको विधिक क्षति नहीं हुई है, बल्कि उसको भौतिक या धन संबंधी हानि हुई है। अब हम इस पे और भी जो केस हैं उसको देखते हैं कि सीतारमैया बनाम महालक्ष्मा का केस है, उषाबेन बनाम भाग्यलक्ष्मी चित्र मंदिर है, ग्लोचेस्टर ग्रामर स्कूल का केस है, मुगल स्टीमशिप कंपनी बनाम मैग्रेगर का केस है, एक्टम बनाम ब्लेंडल का केस है, मेयर ऑफ ब्रेडफोर्ड कॉरपोरेशन बनाम पिकल्स का है, चेसमोर बनाम रिचर्डसन का है, टाउन एरिया कमेटी बनाम प्रभु दयाल का केस है और एलन बनाम फ्लड का केस है। तो यह जो केस हैं वह सभी जो है डैमनम साइम इंजूरिया अर्थात क्षति के बिना हानि से संबंधित है। तो इसका अगर उदाहरण देखेंगे तो उदाहरण एक जो है जो कि ग्लोचेस्टर ग्रामर स्कूल का जो उदाहरण हम दे रहे हैं, इसका तात्पर्य है कि ए और बी ये दो व्यक्ति हैं, ए का यहाँ पर एक स्कूल है और इसके स्कूल में सामने ही बी जो है अपना एक स्कूल बाद में खोल लेता है। तो बी का जो है स्कूल खोलने का जो अधिकार है उसका विधिक अधिकार है और इससे उसको रोका नहीं जा सकता है। तो ए के स्कूल पहले से ही स्थापित है, तो बी के स्कूल खोल लेने के कारण ए के यहाँ के जो कुछ बच्चे हैं वह निकलकर बी के स्कूल में चले जाते हैं। तो ए जो है न्यायालय में दावा करता है कि बी के स्कूल खोलने के कारण हमको क्षति हुई है, तो इसके लिए बी हमको क्षति के लिए क्षतिपूर्ति प्रदान करे। तो यहाँ पर न्यायालय ने कहा कि आपकी जो है कोई विधिक क्षति नहीं हुई है, बल्कि जो सांपत्तिक क्षति हुई है, तो उसके लिए यहाँ पर कोई भी जो है मुआवजा प्रदान नहीं किया जाएगा। मुआवजा तभी प्रदान किया जा सकता है जबकि किसी व्यक्ति की विधिक क्षति कारित हुई हो। नेक्स्ट है यूबी जस ईबी रिमेडियम, अर्थात जहाँ अधिकार है वहाँ उपचार भी है। इसका क्या अर्थ है? तो इसका अर्थ यह है कि कोई भी जो दोष है वह बिना उपचार के नहीं हो सकता है। अर्थात जहाँ जहाँ जो है अपराध होता है या जहाँ किसी व्यक्ति को अधिकार दिया गया है तो उसके अधिकारों के बचाव के लिए उसको कुछ उपचार भी प्रदान किए गए हैं। नेक्स्ट है एक अपकृत्य जो स्वतः अनियोज्य है, अर्थात बिना हानि के क्षति जिसका तात्पर्य है, एक ऐसा अपकार है, तो यह एक ऐसा अपकार है जिसके लिए वादी वाद प्रस्तुत कर सकता है यद्यप उसे कोई क्षति नहीं हुई हो। तो इसका अगर उदाहरण देखेंगे तो इसमें जो है एक व्यक्ति है ए, इसको जो है वोट करने का अधिकार प्रदान है, प्राप्त है। तो वोटिंग करने से इसको कोई क्षति नहीं होती है, विधिक क्षति होती है, लेकिन उसको कोई फिजिकल जो है नुकसान नहीं होता, अर्थात उसका धन संबंधी किसी प्रकार का कोई नुकसान नहीं होता। अगर एक को वोट देने से रोका जाता है तो इसको जो विधिक अधिकार प्रदान किए गए हैं तो उन विधिक अधिकारों का उल्लंघन होगा, लेकिन उसको कोई संपत्ति संबंधी या धन संबंधी या अन्य कोई जो है वो नुकसान नहीं होगा। तो इसे ही बिना हानि के क्षति कहा जाता है। अर्थात अगर इस व्यक्ति को अधिकार दिया गया है कि यह वोट कर सके तो इसके अधिकारों को बचाने के लिए इसको कुछ उपचार भी दिया जाना चाहिए। नेक्स्ट है अपकृत्य के दायित्व का आधार क्या है? तो अपकृत्य के दायित्व का आधार है कि उसके विधिक अधिकारों का अतिक्रमण यह जो है अगर किया जाता है तो वहाँ पर जो ऐसा अतिक्रमण करता है वह एक अपकृत्य करता है।
नेक्स्ट है, अपकृत्य किसी व्यक्ति को लोकबंधी अधिकार का सामान्य रूप से उल्लंघन है जिसमें पीड़ित पक्षकार को क्षतिपूर्ति का वाद चलाए जाने का अधिकार उपलब्ध होता है। तो यह परिभाषा फ्रेजर की है। नेक्स्ट है, अपकृत्य का अर्थ है एक सिविल दोष जो केवल संविदा भंग अथवा न्यास भंग नहीं है। यह परिभाषा कहाँ दी गई है? तो यह जो परिभाषा है वह लिमिटेशन एक्ट अर्थात परिसीमा अधिनियम की धारा दो की उपधारा एम के अंतर्गत दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो पहला कथन है, अपकृत्य विधि के प्रवर्तन द्वारा उत्पन्न होता है, अर्थात जो अपकृत्य है वह विधि के प्रवर्तन के द्वारा उत्पन्न होता है। तो यह जो कथन है वह सही है। दूसरा है, अपकृत्य किसी विशिष्ट व्यक्ति की सहमति के द्वारा भी उत्पन्न हो सकता है, तो यह कथन सही नहीं है। तीसरा है कि अपकृत्य के लिए कार्यवाही में अपरिनिर्धारित नुकसानी एक समुचित जो है उपचार है, तो यह भी सही है। चौथा है कि अपकृत्य के लिए कार्यवाही में अपरिनिर्धारित नुकसानी ही एकमात्र उपचार है। तो इस प्रकार से दो और चार गलत हैं और एक और तीन यह जो है, एक और तीन यह सही है। नेक्स्ट है, इंजूरिया साइन डैमनम उन मामलों से संबंधित है। तो इंजूरिया साइन डैमनम का तात्पर्य है कि बिना हानि के क्षति, तो यह ऐसे मामले से संबंधित है जहां पर एक विधिक अधिकार का अतिक्रमण होता है। तो जैसा कि हमने अब उदाहरण से भी देखा कि इसमें किसी व्यक्ति का कोई धन संबंधी या उसकी संपत्ति संबंधी कोई अधिकार का उल्लंघन नहीं होता, बल्कि जो अधिकार उसको विधि के द्वारा प्रदान किए गए हैं, जैसे मूल अधिकार हैं, वोट करने का अधिकार है या व्यवसाय करने का अधिकार है, तो किसी व्यक्ति का यह विधिक अधिकार है और अगर विधिक अधिकार का जो है उल्लंघन होता है तो इसे ही इंजूरिया साइन डैमनम कहा जाता है। तो इसके लिए जो है उसको उपचार प्राप्त है। नेक्स्ट है, बिना हानि के क्षति उन मामलों से संबंधित है जहां पर जो है विधिक अधिकार का उल्लंघन होता है। नेक्स्ट है, जब तक किसी के अधिकारों का उल्लंघन न हुआ हो अपकृत्य विधि में वाद नहीं लाया जा सकता, भले ही हानिकारित हुई हो। यह निम्नलिखित द्वारा अभिव्यक्त किया गया है। तो इसका जो सूत्र है वह है डैमनम साइन इंजोरिया, अर्थात किसी व्यक्ति को भले ही कोई जो है नुकसान हुआ हो, लेकिन अगर उसको विधिक अधिकारों का नुकसान नहीं होता है तो वहाँ पर जो है वाद नहीं दायर किया जा सकता है। नेक्स्ट है, ग्लोचेस्टर ग्रामर स्कूल का वाद किससे संबंधित है? तो ग्लोचेस्टर ग्रामर स्कूल का जो केस है वह क्षति के बिना हानि से संबंधित है। क्षति से तात्पर्य वहाँ विधिक क्षति उसको है कि विधिक क्षति नहीं हुई है लेकिन फिर भी उसको हानि हुई है।
नेक्स्ट है सूत्र यूबी जस ईबी रिमेडियम, तो इसका क्या अर्थ है? तो इसका अर्थ यह है कि जहाँ जहाँ अधिकार है किसी व्यक्ति को वहाँ उसे उपचार भी प्राप्त है। नेक्स्ट है अपकृत्य घटित होने पर क्या उपचार है? तो अगर कोई अपकृत्य कारित हुआ होता है तो वहाँ पर जो है यह उपचार दिया जाता है उसे कि उसे क्षतिपूर्ति दी जाती है। इसमें दंड स्वरूप किसी व्यक्ति को कारावास में नहीं डाला जाता है, बल्कि वहाँ पर क्षतिपूर्ति जो है कराई जाती है। तो इस प्रकार से अपकृत्य का जो उपचार है वह क्षतिपूर्ति है। तो दोस्तों इस प्रकार से यह तीसरा वीडियो कंप्लीट हुआ जिसमें हमने 50 प्रश्नों को सॉल्व किया और अभी तक हम तीन वीडियो के माध्यम से टाट के 150 प्रश्नों को हल कर चुके हैं। आप इन सभी को देख करके और अपनी जो तैयारी है, जो अपनी समझ है, उसको बेहतर कर सकते हैं। और इस पे अभी हम और भी वीडियो प्रोवाइड कराएंगे ताकि जो टॉर्ट है उससे जो सभी टॉपिक हैं वो कवर हो जाएं और आपकी जो सारी समस्याएं हैं उसको सॉल्व करने में हम मदद कर सकें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप चैनल पर बने रहिए और इसके बारे में अपने दोस्तों को भी बताइए। इस पर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.